दुनिया में कई सारे रहस्य आज भी अनसुलजे हैं, जिसे आज तक कोई भी नहीं सुलजा पाया। वैग्यानिकों ने कुछ रहस्यों से पर्दा हटा तो लिया, लेकिन दुनिया की कुछ रहस्य जनक चीजों से अभी तक कोई भी पर्दा नहीं हटा पाया है। इसलिए हम आपको बताने जा रहे हैं उन रहसियों के बारे में जो अभी तक लोगों के लिए एक अभूज पहेली बनी हुई है लेकिन उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले The Dancing Plague of 1518 उनको नाचते हुए देखकर ऐसा लगता है कि उनके अंदर किसी बुरी आत्मा का वास हो गया है नाचने का ना तो कोई बड़ी वजह थी और नाहीं कोई ऐसा खास मौका जिस पर नाचा जा सके एक महीने के भीतर ही नाचने वाली महिलाओं की संक्याद 400 के पास पहुँच गई इसके बाद धार्मिक परोहिट से लेकर वैग्यानिक तक बुलाए गए नाचते नाचते कई महिलाओं की हालत खराब होने लगी यहां तक की महिलाओं की नाचते-नाचते मौत भी होने लगी इसके बाद उनके लिए स्टेज बनाये गए और अलग से हॉल बनाया गया सभी लोगों का ऐसा मानना था कि डांस कर रही महिलाओं की इस्थिती में तभी बदलाव आएगा जब वो दिन राद नाच पाएंगी इस घटना के पीछे कई तरह की थियोरी दी गई जहर, एपिलेपसी, सामुहिक मानसिक बीमारी भी बताए गई लेकिन फिर भी इस एतिहासे घटना का आज तक कोई संतोश जनक जवाब नहीं मिल पाया दा एसेस ओरंग मेडान, साल 1947 के जून महा में मलक्का की खाडी में वियापारिक मार्ग से कई जहास गुजर रहे थे इसी दोरान एक SOS संदेश पहुचा कि जहास के सभी क्रू मेंबर्स की मौत हो गई है नस्दीक के जहास सिगनल का सोर्स पहचानते हुए उसी तरफ बढ़े सबसे नस्दीक की मर्चेंट शिप दसिल्वल स्टार सिगनल की तरफ तेजी से पहुची औरंग मेडाउन पर आते ही सभी लोग हैरान रह गए देखा तो हर क्रू मेंबर्स की मौत हो गई थी जहास पर लाशें इधर उधर बिखरी पड़ी थी कई लोगों की आँखें खुली भी हुई थी और उनके चहरे से डर साफ नजर आ रहा था यहां तक की जहास पर सवार एक कुट्टे की भी मौत हो गई थी बॉयलर रूम में शवों के नस्दीक जाने पर क्रू सदस्यों को बहुत ठंड लगने लगी जबकि तापमान 110 डिगरी था हैरान कर देने वाली बात ये थी कि मरने वाले लोगों के शरीर पर किसी तरह की कोई चोट नहीं थी दसिलवर स्टार के क्रू सदस्यों ने वापिस अपनी शिप पर जाने का फैसला लिया इससे पहले ही डेक के नीचे से धुआ निकलने लगा एसस औरंग मेडॉन में धमाका होने से पहले ही वो किसी तरह अपनी शिप पर वापिस पहुँच गए कुछ लोगों ने इस पूरी घटना के प्राकरतिक गैसों के बादल बनने का हवाला दिया वहीं अधिकांश लोग इसके पीछे सूपर नैचरल पावर को जिम्मेदार बताते हैं डेथ वैली कैलिफॉनिया डेथ वैली के नाम से कुक्यात इस जगह पर धेर सारे पत्थर मौजूद है इस सूखे मरुस्थल पर अलग-अलग वजन के ये पत्थर बड़े रहसे में ढंग से मौजूद है कुछ पत्थर तो ऐसे लगते हैं जैसे वो घिसटते हुए आगे बढ़ रहे हैं उनके पीछे लंबी लकीर मौजूद है यहां का नजारा देखकर आप हैरान हो सकते हैं किसी इनसान या जानवर के जरिये इन पत्थरों को घसीटने के कोई भी सबूत नजर नहीं आते कुछ लोगों का मानना है कि भौगालिक बदला वतूफान के कारण पत्थर कुछ इस तरह मौजूद है नासका लाइन्स, नाजका रेगिस्तान, दक्षनी पेरू पेरू में इस्थित इस रेगिस्तान पर ऐसी कई सारी आकरतियां बनी हुई है जिसे देखकर आप हैरान हो सकते हैं इन में से कुछ आकरतियां इंसानों, बौधों और जानवरों की मालूम पड़ती हैं इसके अलावा रेगिस्तानी सतह पर सीधी रेखाएं भी दिखाई पड़ती हैं ऐसा माना जाता है कि ये रेखाएं 200 इसा पूर्व से यहां मौजूद हैं ये रेखाएं करीब 500 वर्ग किलो मीटर में फैली हुई हैं हलिकॉप्टर की मदद से इन्हें और साफ साफ देखा जा सकता है इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि यहां दूसरे ग्रहों से आई यूफो उत्रे थे जिसके चलते सतह पर इतनी सरंचनाय बनी थी आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही रोचक और मसेदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद